जै गुरुजी, पाज कृतियों का प्रतिपादन, प्रणव एवं पंचाक्षर मंत्र की महत्ता, ब्रह्मा विश्णु द्वारा भगवान शिव की स्तूती तथा उनका अंतरधान. ब्रह्मा और विश्णु ने पूछा, प्रभू, स्रिष्टी आदी पाज कृतियों के लक्षन क्या है, यह हम दोनों को बताईए. भगवान शिव बोले, मेरे कर्तवयों को समझना अतियंत गेहन है, तथा पी मैं कृपा पूर्वक तुम्हें उनके विश्य में बता रहा हू ब्रह्मा और अच्युत, स्रिष्टी, पालन, संगहार, तिरोभाव और अनुग्रहे, ये पाँच ही मेरे जगत संबंधी कारे हैं, जो नित्य सिध हैं, संसार की रचना का जो आरंभ है, उसी को सर्ग या स्रिष्टी कहते हैं, मुझसे पालित होकर स्रिष्टी का सूस्तिर रूप से रहना ही उसकी स्थिती है, उसका विनाश ही संगहार है, प्राणों के उत्क्रमन को तिरोभाव कहते हैं, इन सबसे छुटकारा मिल जाना ही मेरा अनुग्रह है, इस प्रकार मेरे पाँच कृत्य हैं, स्रिष्टी आदी जो चार कृत्य हैं, वे संसार का विस्तार क करने वाले हैं, पाँचवा कृत्य अनुग्रह मोक्ष का हेतु है, वे सदा मुझ में ही अचल भाव से स्थिर रहता है, मेरे भगजन इन पाँच कृत्यों को पाँच भूतों में देखते हैं, स्रिष्टी भूतल में, स्थिती जल में, संहार अगनी में, तिरोभाव में और अनुग्रह अकाश में स्थित है, पृत्वी से सब की स्रिष्टी होती है, जल से सब की वृध्धी एवं जीवन रक्षा होती है, आग सब को जला देती है, वायू सब को एक स्थान से दूसरे स्थान को ले जाती है, और अकाश सब को अनुग्रहित करता है, पुर्षों को यह विशे इसी रूप में जानना चाहिए। इन पांच कृत्यों का भारवहन करने के लिए ही मेरे पांच मुख हैं, चार दिशाओं में चार मुख हैं और इनके बीच में पांचवां मुख हैं। पुत्रों, तुम दोनों ने तपस्या करके प्रसन हुए मुझ परमेश्वर से स्रिष्टी और सिती नामक दो कृत्यों प्राप्त किये हैं। ये दोनों तुम्हे बहुत प्रिये हैं। इसी प्रकार मेरी विभूती स्वरूप रुद्र और महेश्वर ये दो अन्य उत्तम मुझ से प्राप्त किये हैं। परन्तु अनुग्रह नामकृत्य दूसरा कोई नहीं पा सकता। रुद्र और महेश्वर अपने कर्म को भूले नहीं हैं। इसलिए मैंने उनकी कामना अपनी समानता प्रदान की है। वे रूप, वेश, कृत्य, वाहन, आसन और आयुद आद स्वरूप भूत मंत्र का उपदेश दिया है, जो अंकार के रूप में प्रसिद है। वे है महामंगलकारी मंत्र है। सबसे पहले मेरे मुख से अंकार ओम प्रकट हुआ, जो मेरे स्वरूप का बोद कराने वाला है। अंकार वाचक है और मैं वाच्चे हूँ। यह मंत्र म मेरा स्वरूप ही है प्रति दिन उंकार का निरंतर स्मरन करने से ही मेरा ही सदा स्मरन होता है मेरे उत्तरवर्ती मुक से अकार का, पश्चिम मुक से उकार का, दक्षिन मुक से मकार का, पूरवर्ती मुक से बिंदु का, तथा मध्यवर्ती मुक से नाद का प्राकटे हुआ इस प्रकार पांच अवेवों से युक्त अंकार का विस्तार हुआ है इन सभी अव्यों से एकी भूत होकर वह प्रणव ओम नामक एक अक्षर हो गया यह नाम रुपात्मक सारा जगत तथा वेद उत्पन स्त्री पुरुश वर्ग रूप दोनों कुल इस प्रणव मंत्र से व्याप्त हैं यह मंत्र शिव और शक्ती दोनों का बोदक है इसी से पंचाक्षर मंत्र की उत्पत्ती हुई है जो मेरे सकल रूप का बोदक है वह अकार आदी क्रम से और मकार आदी क्रम से क्रमश प्रकाश में आया है ओम नमय शिवाय यह पंचाक्षर मंत्र है इस पंचाक्षर मंत्र से मात्री का वर्ण प्रकट हुए हैं जो पांच भीद वाले हैं उसी से शिरो मंत्र सहित त्रिपदा गायत्री का प्रकटे हुआ है उस गायत्री से संपून वेद प्रकट हुए हैं और उन वेदों से करोडों मंत्र निकले हैं उन उन मंत्रों से भिन भिन कार्यों की सिद्धी होती है परन्तु इस प्रणव एवं पंचाक्षर से संपून मनोरतों की सिद्धी होती है इस मंत्र समुदाय से भोग और मोख्ष दोनों सिध होते हैं मेरे सकल स्वरूप से संबंध रखने वाले सभी मंत्र राज, साक्षाद भोग प्रदान करने वाले और शुपकारक हैं नंदी केश्वर कहते हैं तदंतर जगदंबा पारवती के साथ बैटे हुए गुरुवर महादेव जी ने उत्तरा भी मुक बैटे हुए ब्रह्मा और विश्णु को परदा करने वाले वस्तर से अच्छादित करके उनके मस्तक पर अपना कर कमल रखकर धीरे धीरे उचारन कर करके उन्हें उत्तम मंत्र का उपदेश दिया मंत्र तंतर में बताई हुई विदी के पालन पूर्वक तीन बार मंत्र का उचारन करके भगवान शिव ने उन दोनों शिश्यों को मंत्र की दिख्षा दी फिर उन शिश्यों ने गुरु दक्षिना के रूप में अपने आप को ही समर्पित कर दिया और दोनों हाथ जोड कर उनके समीब खड़े हो उन देवेश्वर जगत गुरू का स्तवन किया भ्रहमा और विश्णु बोले प्रभू आप निशकल रूप हैं आपको नमस्कार है आप निशकल तेज से प्रकाशित होते हैं आपको नमस्कार है आप स्वरूप आप महेश्वर को नमस्कार है आप प्रणव के वाचार्थ हैं आपको नमस्कार है आप प्रणव लिंग वाले हैं आपको नमस्कार है स्रिष्टी पालन संहार तिरोभाव और अनुग्रह करने वाले आपको नमस्कार है आपके पांच मुख हैं आप परमेश्व पंच ब्रहम स्वरूप पांच कृत्ते वाले आपको नमस्कार है। पंच ब्रहम स्वरूप पांच कृत्ते वाले आपको नमस्कार है। पंच के सदा आध्रा के समान ही होता है। यह जानना चाहिए। मेरा या मेरे लिंग का दर्शन प्रभात में ही प्रातय और संगव मध्यान के पूर काल में करना चाहिए। मेरे दर्शन पूजन के लिए चतुरदशी तिथी, निशित व्यापनी तथा प्रदोश व्यापनी लेनी चाहिए। क्योंकि परवर्तिनी स्थिथी से संयुक्त चतुरदशी की ही प्रशनसा की जाती है। पूजा करने वाने के लिए मेरी मूर्ती तथा लिंग दोनों समान हैं। फिर भी मूर्ती की अपेक्षा लिंग का स्थान उचा है। इसलिए मुमुक्षु पुर्शों को चाहिए की वे मूर्ती से भी श्रेश्ट समझ कर लिंग का ही पूजन करें। लिंग का उंकार मंतर से और वेर का पंचाक्षर मंतर से पूजन करना चाहिए। लिंग की स्वयम ही स्थापना करके अत्वां दूर्सों से भी स्थापना कराकर उत्तम द्रव में उपचारों से पूजा करने चाहिए। इससे मेरा पद सुलब हो जाता है। इस प्रकार उन दोनों शिश्यों को उपदेश देकर भगवान शिव वहीं अंतरधान हो गए है। अध्याए दस जे गुरुजी आम नामा शिवाए। शिवेजी सदा सहाए। ओम नामा शिवाए। गुरुजी सदा सहाए। जे गुरुजी।